महाराष्ट्र की राजनीति में नई नहीं है चाचा-भतीजे की लड़ाई। मामला पवार परिवार का है, जहां चाचा sharad pawar और भतीजे ajit pawar की लड़ाई के चलते महाराष्ट्र के राजनीतिक घटनाक्रम ने एक नया मोड़ ले लिया है। इसके चलते राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में काफी बेचैनी है। हालांकि sharad pawar ने भतीजे ajit pawar का मान मनोबल कर लिया है, लेकिन महाराष्ट्र में NCP से पहले शिवसेना और भाजपा भी चाचा-भतीजे की लड़ाई से दो-चार हो चुकी है। sharad pawar, ajit pawar, बाल ठाकरे, राज ठाकरे, गोपीनाथ मुंडे और धनंजय मुंडे इस बात के उदाहरण हैं कि महाराष्ट्र में राजनीतिक परिवारों में चाचा-भतीजे की लड़ाई कोई नई बात नहीं है। बीते शनिवार को ajit pawar अपने चाचा और पार्टी संरक्षक sharad pawar के विरुद्ध चले गए और भाजपा के साथ हाथ मिला लिया और राज्य के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ भी ग्रहण कर ली। उनकी बगावत और भाजपा को समर्थन देने के निर्णय ने न सिर्फ NCP को झकझोर कर रख दिया, बल्कि एक दूसरे से करीब जुड़े परिवारों को भी हिला दिया। अपने भाई अनंत राव की मौत के बाद sharad pawar ने उनके बेटे ajit pawar को अपने संरक्षण में ले लिया था। ajit pawar ने उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार बारामती से संसदीय चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। sharad pawar जब उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव सरकार में रक्षा मंत्री बने तो अजीत ने ये सीट उन्हें दे दी। ये महज शुरुआत थी। सात बार विधायक और पूर्व में उप मुख्यमंत्री रहे ajit pawar NCP प्रमुख के राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में देखे जाने लगे। लेकिन तनाव तब शुरू हुआ जब sharad pawar की बेटी सुप्रिया सुले ने राजनीति में प्रवेश किया। इसी तरह का विवाद ठाकरे परिवार में भी लगभग एक दशक पहले हुआ था, जब uddhav thackeray और राज ठाकरे के बीच विवाद के चलते शिवसेना दो फाड़ हो गई। बाला साहब ठाकरे ने भतीजे की तुलना में अपने बेटे उद्धव को तवज्जो दी और राज ठाकरे ने नई पार्टी बना ली। पवार और ठाकरे परिवार की तरह मुंडे परिवार में भी विवाद हुआ। वर्ष 2009 में जब ओबीसी नेता गोपीनाथ मुंडे बीड से विजयी हुए तो ज्यादातर लोगों ने सोचा कि विधानसभा चुनाव में वह अपने भतीजे धनंजय मुंडे को उतारेंगे, लेकिन इसकी जगह उन्होंने अपनी बेटी पंकजा मुंडे को परली सीट से मैदान में उतारा। इससे चाचा और भतीजे के बीच मनभेद और गहरा हुआ तथा धनंजय मुंडे बाद में वो विधान परिषद में नेता विपक्ष बने। गोपीनाथ मुंडे के निधन के बाद पारिवारिक प्रतिद्वंदिता अक्सर सुर्खियों में आती रही। 2014 में पंकजा मुंडे ने परली से अपने चचेरे भाई को हरा दिया। वहीं 2019 में धनंजय मुंडे ने बाजी पलटते हुए अपनी चचेरी बहन पंकजा को हरा दिया। महाराष्ट्र में पिछले महीने हुए विधानसभा चुनाव में शिवसेना के जयदत्त क्षीरसागर को उनके भतीजे एवं NCP उम्मीदवार संदीप क्षीरसागर ने बीड सीट से हरा दिया।
हमारी वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।